25 दिसंबर 2023 को फाइनली बो दिन आ जाएगा जो कि इंडियन सिनेमा इंडरस्टी का सबसे बड़ा दिन होने वाला है मतलब यार इस दिन दो बड़ी मुविस यानि टंकी एंड सलार आपस में टकराने वाली है क्योंकि यार दोनों ही मुविस एक दिन रिलीज होने वाली है अब हाँ टंकी एक दिन पहले यानि 21 दिसंबर को रिलीज होगी पर वो भी Overseas Markets में तो अब यार हाली में दोनों ही मुविस के ट्रेलर भी आ चुके है जिसमें से यार पहले 영髈 एक दिसंबर को सलार का ट्रेलर आया था एड पास दिसंबर को डंकी का आया तो अब यार सलार का ट्रेलर तो एकदम चीफ आड़ करने वाला action pack ट्रेलर था पर अब अगर बात करें डंकी के ट्रेलर की तो यार आप absolutely जिसने भी इन दोनों ट्रेलर को देखा है उने दोनों में डिफ्रेंट साब साब दिख गया होगा मतलब यार जब मैंने टंकी के ट्रेलर को देखा तो मुझे यार कहीं न कहीं डर लग रहा था कि क्या ये सालार के सामने टिक भी पाएगी या फिट नहीं मतलब ट्रेलर में एक भी ऐसा मोमन नहीं था जो कि गूसमम्स अराइब वाला मोमन दे पर यार जब मैंने इसके ट्रेलर को अच्छी तरह से 1080 की क्वालिटी में हैट मूर्स लगा के देखा तब बता चला कि यार ये तो साला चोटा बैकट बड़ा दमाका है मतलब यार लिटरली आप सूच बिनी सकते हो कि ये मूवी हमारे इमोशन के साथ किस कल रखेलने वाली है क्योंकि यार ये वो मूवी नहीं है जिसका नशा ओडियन्स पर तुरंत ही चड़ कर तुरंत ही उतर जाएगा बनकि ये वो मोई है जिसका नसा ओडियन्स पर दीरे दीरे पर एक लॉंग ड्रम में चड़ेगा अब जैसे आप राजकुमारी रानी की बाकी की और मुविस का भी एक्जामपल ले सकते हो मतलब अगर आप उनके वी ट्रेलर्स को देखोगे तो वो भी आप वो इसी तरह से स्लो फिल कराएंगी बट एस वी ओल लो मुविस वो एक तम माइंड बेंडिंग थी अब वैसे ही कुछ डंकी भी होने वाली है एंड यार इसके ट्रेलर से थोड़ी थोड़ी इसकी स्टोरी का भी अनादा लग गिया है अब अगर स्रु से सुरू करें तो ट्रेलर की सिरुवात अपने SRKK के करेक्टर हाइडी से होती है जो क्रीड ट्रेलर में इसके टीजर वाली अधुरी बातों को पूरा कर रहा होता है मतलब मुवी में आरडी और उसके दोस्त लंडन जाना जाते हैं अब ये बातों हमें इसकी ड्रोब बन सही बता थी पर क्वेश्चन दिमाग में ये गूम रहा था कि आगर उन्हें वहाँ जाने में किस दिक्रण का सामना करना पर रहा है तो अब इसके ट्रेलर में इस बात को भी क्लियर कर दिया गया है मतलब हमारे सबी लूईट करेक्टर को लंडन तो जाना है पर मेरे उनहें जिस दिक्रण का सामना कर रहा है वो है language barrier मतलब यार हमारे सबी करेक्टर्स में से किसी को भी इंग्लिश नहीं आती है अब इसलिए उन्हें लंडन जाने से रोक दिया जाता है अब इस पर विक्टी कोशलगा करेक्टर एक बहुत अची बात भी एता है मतलब जो गवर्मेंट का ओफिसर उनको रोक रहा होता है वो खुद एक अंग्रेज होता है जो कि पंजाब में अपनी डूटी कर रहा होता है तो इस पर विक्टी कोशलगा करेक्टर कहता है कि क्या इसको पंजाबी आती है अब नहीं ना पर फिर भी ये पंजाब में नोकरी कर रहा है तो हम लंडन में जाकर क्यों नहीं कर सकते है पर एड दी एड उन्हें जाने से रोक दिया जाता है एड यहीं से उनके दिमाग के गोड़े उल्टी दिशा में दोड़ने सुरू हो जाते है और वो लेगली नहीं तो इलेगली तरीके से लंडन जाने के कोशिश करते हैं एंड हाँ इसी को टंकी फ्लाइट कहा जाता है तो अब इसमें उन्हें कई दर्शों से होकर कुझरना पड़ेगा और ओबेसली वहाँ की पुलिस और आर्मी से भी बच करेना पड़ेगा और ट्रेलर में हमें दिखाया भी जाता है कि उन्हें कितनी जादा मुश्किलों का सामना करके वहाँ जाना पड़ता है मतलब सिर्फ ट्रेलर ट्रेलर में वो लोग चार अलग अलग त्रीकों से लंडन जाने के कोशिश कर रहे हैं जैसे पहले वो एक रेकिस्टानी रस्ते में से पैदल जा रहे होते हैं और फिर एक नती के रस्ते से एक बोट में बैट कर जा रहे होते हैं एंड आगे भी एक ट्रेन एंड ड्रक में बैट कर पुलिस वालों से चुपते चुपते जा रहे हैं तो यार ये मूवी जो इमोशन का एक तार होती है उसे तो बहुती ज़ाद जोर जही लाने वाली है अब आगे हमें ये भी दिखाया जाता है कि अपने हार डी का करेक्टर एक वेटिंग सूट में होता है तो ओपेसली वो लंडन में जाकर शायद बहाँ पर सेटल हो गए होंगे पर फिर शायद कुछ ऐसा होगा जिसकार उन्हें वापस अपने वतन यानि हिंदुस्तान लोटना पड़ेगा वो भी 25 साल बाद अब मैं पूरी तरह से शोर नहीं हूँ पर शायद 25 साल बाद हार डी और उसके दोस्तों के ही जैसे कुछ और लोग होंगे जो कि उन्हीं की तरह लंडन या किसी और वेस्टन कंट्री में जाना जाते होंगे और फिर अपना हार डी उन्हें अपनी आप मिती बताएगा अब इसी लिए चाहे आप इसका टीजर ले लो या इसका ट्रेलर दोनों में ही हार डी अपनी कहानी को बेंका रहा है अब बैसे यार अगर अभी वीवन में ये डाउट है कि क्या ये मुवी सालार के सामने चल भी पाएगी या फिर नहीं तो यार फिर शाहिद आप इसके डिरेक्टर राजकुमार हिरानी को जान दे नहीं हो मतलब हाँ बनता मासी एक्शन वाली मुवीस नहीं बनाता है पर जो बनाता है वो ऐसी होती है जिसके बारे में लोग कई सालों तक चर्था करते हैं अब बड़ा एक्जमपल आप त्री इडियोट्स का ले लो मतलब आज उस मुवी को आई लग बक्चोदा साल हो गए है पर फिर भी कोई भी उसे नहीं बूला है क्योंकि यार जो मुवी राजकुमार हिरानी बनाता है वैसी मुवीस कोई और बना ही नहीं बता है अब इसी लिए तो डंकी के बारे में भी जो इस मुवी का हिस्सा है वो लोग ऐसा बोल रहे हैं कि हम इसके बारे में ज्यादा कुछ दो बात नहीं कर सकते हैं पर हाँ ऐसी मुवी अगले एक दशक तक तो बिलकुल भी नहीं बनेगी अब ऐसे डंकी जिस मूवी से ठकराने वाली है यानि सालार उसने भी जबाब में कही सारी प्लैनिंग्स कर रखी है अब सालार के मेकर्स डंकी के खिलाफ क्या मस्टर स्टो केलने वाले हैं तो यार वो वीडियो तुमें इस वीडियो के end screen में मिल जाएगी मा की यार अगर यहां तक वीडियो को देख लिया है तो फ्लीज यार इसे एक लाइक शुरूर कर देना और हाँ, मन करें तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना तो चलो मिलते हैं किस नक्स्ट वीडियो में